दोस्तों, ये है 2022 की new launch Hero Glamour 125 BS6 जो कि हाल ही में लॉन्च हुई है। इसकी कलर की बात करें तो ये कैंडी ब्लेजिंग रेड कलर की है। कंपनी ने इस बाइक में बहुत सारे बदलाव किए हैं, कुछ नए features अपडेट हुए हैं। इसे कंपनी ने ड्रम और डिस्क दोनों में लॉन्च किया है। अगर ड्रम की कीमत की बात करें तो ninety one thousand nine hundred fifty five rupees और डिस्क की बात करें तो ninety six thousand five rupees है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे इस बाइक के सारे features के बारे में। दोस्तों, अगर आप लोग Muzaffarpur से और हीरो के किसी भी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव लेना चाहते हैं तो आप विजिट कर सकते हैं North Bihar Agro Agency, Kalambhg Road, Chhata Chowk, Muzaffarpur स्थित SHOWROOM में। इस SHOWROOM की सारी डिटेल्स मैं इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तिलक। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं इसके फ्रंट लुक की। तो आप लोग देख सकते हैं ये बाइक फ्रंट से कुछ इस तरह की दिखती है। इसके वाइजर पे थ्री डी लोगो मिल जाती है हीरो की क्रोम फिनिश के साथ। अगर इस बाइक की सबसे बड़ी बदलाव की बात की जाए तो इसमें एलईडी हेडलैम्प सेटअप मिल जाता है, जिसके दोनों साइड डीआरएल्स दिए गए हैं। इसकी टर्न इंडिकेटर की बात की जाए तो कंपनी ने बल्ब में ही प्रोवाइड किया है। यहाँ हेडलैम्प सेटअप के जस्ट नीचे आप देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन प्लेट का जगह दिया गया है। कंपनी ने इसके वाइजर को बिल्कुल सिंपल रखा है, इसमें ज़्यादा ग्राफिक्स का यूज नहीं किया गया है। इसकी मडगार्ड की बात की जाए तो ड्यूअल टोन कलर में आती है, ग्लॉसी रेड और मेट ब्लैक कलर की। दोस्तों, इसकी फ्रंट सस्पेंशन की बात की जाए तो टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है। सस्पेंशन के दोनों ओर रिफ्लेक्टर दिए गए हैं। इसके टायर साइज की बात की जाए तो अस्सी सौ अठारह का ट्यूबलेस टायर मिल जाता है 18 इंच एलॉय के साथ। इसकी ब्रेकिंग की बात करें तो इसमें कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम लगा है। फ्रंट में 130 mm की ड्रम ब्रेक मिल जाती है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं इसके फ्यूल टैंक पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ फ्यूल टैंक काउल पे थ्री डी में glamour लिखा मिल जाता है और कुछ ग्राफिक्स का प्रयोग किया गया है। इसकी कैपेसिटी की बात की जाए तो ये 10 लीटर कैपेसिटी के साथ आती है। इस बाइक की milage की बात की जाए तो वो 55 से पैंसठ के आसपास का निकाल के दे देती है। दोस्तों, आप लोग किसी भी सिटी से हो और इस बाइक की On road price जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हो। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट अब आते हैं इसके मीटर कंसोल पे। तो आप देख सकते हैं इसमें फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है। इसके ऊपर में कुछ लाइट्स दिए गए हैं जिसमें side stand, cut off sensor, neutral light, turn signal, indicator, engine malfunction light, I three S की लाइट। इसके साथ ही मेन हेड लाइट की वार्निंग भी देखने को मिल जाती है। इसकी डिजिटल मीटर की बात करें तो इसमें fuel gauge, trip meter, kilometre indicator, service due reminder, Bluetooth, time, ये सब डिजिटली शो हो जाते हैं। दोस्तों, आप लोग वाइजर के लेफ्ट साइड में नीचे साइड में देख सकते हैं यहाँ पे यूएसबी चार्जिंग पोर्ट दिया गया है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं इसके राइट हैंडल बार पे। तो यहाँ आप देख सकते हैं सेल्फ स्टार्ट और आई थ्री एस की स्विच मिल जाती है। इसकी लेफ्ट हैंडल की बात करें तो इसमें pass, low beam, high beam, turn indicator और हॉर्न की स्विच मिल जाती है। इस बाइक में किक स्टार्ट और सेल्फ स्टार्ट दोनों का ऑप्शन मिल जाता है। चलिए दोस्तों, अब आते हैं इस बाइक के राइट साइड की ओर। तो आप लोग देख सकते हैं ये बाइक राइट साइड से कुछ इस तरह की दिखती है। इसमें सिंगल सीट का ऑप्शन मिलता है, स्प्लिट सीट नहीं मिलता है। इसकी हाइट की बात करें तो 798 mm की मिल जाती है। इसका ग्रैब हैंडल देख सकते हैं, ग्लॉसी ब्लैक कलर का दिया गया है। बैक पैनल पे हीरो की स्टिकर वर्क मिल जाती है और साइड पैनल पे आई थ्री एस की स्टिकर वर्क, साइड से कुछ इस तरह का ग्राफिक्स दिया गया है। यहाँ पे एफ आई की स्टिकर वर्क देखने को मिल जाती है। इसके इंजन पे हीरो लिखा मिल जाता है। चलिए दोस्तों, अब बात करेंगे इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो ये बाइक एक सौ चौबीस दशमलव seven C C air cooled four stroke single cylinder के साथ आती है। इसकी मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 10.7 पीएस की जनरेट करती है 7500 आरपीएम पे। मैक्सिमम टॉर्क की बात की जाए तो 10.6 एनएम की जनरेट करती है 6000 आरपीएम पे। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसका एग्जॉस्ट कुछ इस तरह का दिया गया है, ग्लॉसी ब्लैक कलर का मफलर मिल जाता है। इसके रेयर टायर साइज की बात करें तो 180 18 का टायर साइज मिल जाता है, 130 एम एम का ड्रम ब्रेक मिल जाता है। रियर सस्पेंशन की बात करें तो five step adjustable hydraulic shock absorber suspension मिल जाता है। तो चलिए गाइस, अब आते हैं इस बाइक के रियर सेक्शन की ओर। तो आप लोग देख सकते हैं ये बाइक रियर से कुछ इस तरह की दिखती है। टेल लाइट की बात करें तो कंपनी ने एलईडी में प्रोवाइड किया है। टर्न इंडिकेटर वो बल्ब में मिल जाता है। यहाँ पे जस्ट नीचे यहाँ देख सकते हैं रिफ्लेक्टर दिया गया है। रिफ्लेक्टर के जस्ट नीचे रजिस्ट्रेशन प्लेट का जगह मिल जाता है। इसके लेफ्ट साइड में देख सकते हैं यहाँ साड़ी गार्ड दिया गया है। चैन कवर की बात की जाए तो वो फाइबर बॉडी चैन कवर इसमें मिल जाता है। दोस्तों अगर बात करें इस बाइक की कर्व वेट की तो वो है 1273 केजी की मिल जाती है। इसकी ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm की मिल जाती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड से कुछ इस तरह का लुक मिल जाता है। साइड पैनल पे आई थ्री एस की स्टिकर वर्क मिल जाती है। ये बाइक 5 स्पीड गियर बॉक्स और साइड स्टैंड कट ऑफ जैसे features के साथ आती है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं फ्यूल टैंक काउल पे थ्री डी में glamour लिखा मिल जाता है। थैंक यू दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much.